बिहार से एक और खबर पटना में मोहरम जुलूस के दुरान बवाल मच गया दुकानदार के साथ मारपीट की गई है दुकान में रखे फ्रिज को तोड़ दिया गया यह सिस्ट्रीव फुटेज आप देख रहे हैं जिसमें पीड़ दुकानदार दिखाई दे रहा है मंगलवार की रात मदर्सा गली से मोहरम जुलूस निकला और पुलिस बल की तैनाती भी थी इसके बावजूद जुलूस में शामिल कुछ लोगों ने दुकानदार के साथ मारपीट शुरू कर दी दुकानदार की शिकायत पर केस दज़ कर लिया गया पुलिस इसी टीवी खंगाल कर आरप्यों की पहचान में जुड़ गई है और इसी तरह की घटना बिहार के मुंगेर में भी सामने आई जहांपर जुलूस के दरान दो अखाड़ा कमिटी आपस में भिड़ गए देखते देखते वहां पर पत्थर बाजी शुरू हो गई पुलिस आक्शन मोड में आई लेकिन इसके बावजू तब तक काफी नुकसान हो चुका था लोग एक दूसरे पर पत्थर फेकते वे दिखाई दे रहे थे सुना है के दूसरे पर पत्थर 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 कहीं पाओ है